जिस nitish kumar को बिहार की जनता ही नहीं स्वीकार करती है, भला उस पर बिहार के बाहर के नेता क्यों विश्वास करेंगे? अखिलेश और ममता बनर्जी दोनों कांग्रेस के साथ रह करके परिणाम भुगत चुके हैं। nitish kumar का अपना मुख्यमंत्री का कुर्सी बचाए रखने के लिए ये कवायद है। tejashwi yadav को बेवकूफ बनाने का एक उपक्रम है।
नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं। मैं हूं राजमोहन तिवारी। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar विपक्षी एकता को मजबूत करने के लिए आज लखनऊ और पश्चिम बंगाल का दौरा करने वाले हैं। आपको बताएं कि लखनऊ में वो पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव से मुलाकात करेंगे, जबकि पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से भी आज ही उनकी मुलाकात होगी। विपक्षी एकता को लेकर यह बातचीत बहुत ही अहम मानी जा रही है, लेकिन बीजेपी के तरफ से इस दौरे को लेकर जमकर तंज कसा जा रहा है। ये कहा जा रहा है कि जिस नेता को और उनकी पार्टी को बिहार की जनता ने तीसरे नंबर की पार्टी बना दी, जिसको बिहार की जनता स्वीकार नहीं कर रही है, उसे दूसरे राज्यों के नेता क्या स्वीकार करेंगे। और इसी को लेकर बीजेपी प्रवक्ता राम सागर सिंह के तरफ से मुख्यमंत्री nitish kumar पर करारा हमला किया गया है। ये भी कहा गया है कि nitish kumar का यह दौरा केवल दिखावी है, मुख्यमंत्री की कुर्सी बचाने के लिए वो इस प्रकार का दिखावा कर रहे हैं। tejashwi yadav को वो बेवकूफ बना रहे हैं। सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं बीजेपी प्रवक्ता राम सागर सिंह।
जिस nitish kumar को बिहार की जनता ही नहीं स्वीकार करती है, जिस पर विश्वास नहीं करती है, भला उस पर बिहार के बाहर के नेता क्यों विश्वास करेंगे? क्यों उसे स्वीकार करेंगे? क्यों उनकी बातों को मानेंगे? चाहे अखिलेश हो चाहे ममता बनर्जी हो। अखिलेश और ममता बनर्जी दोनों कांग्रेस के साथ रह करके परिणाम भुगत चुके हैं। इसलिए ये सिर्फ nitish kumar का अपना मुख्यमंत्री का कुर्सी बचाए रखने के लिए ये कवायद है। tejashwi yadav को बेवकूफ बनाने का एक उपक्रम है कि उसको इसी बहाने साथ रख कर करके अपनी कुर्सी को बचा करके रखें।
तो बीजेपी की तरफ से साफ तौर पर यह कहना है कि अपनी मुख्यमंत्री की कुर्सी बचाने के जदोजहद में लगे हुए हैं nitish kumar, और इसी के लिए वो tejashwi yadav को केवल दिखावा कर रहे हैं कि पीएम की लड़ाई के लिए वो तमाम राज्यों का दौरा कर रहे हैं, बीजेपी से लड़ने की बात कर रहे हैं, विपक्षी एकता की बात कर रहे हैं, लेकिन ये तमाम नेताओं से जो वो मुलाकात कर रहे हैं वो तो कांग्रेस के साथ रहकर पहले ही देख चुके हैं कि किस प्रकार उनको नुकसान उठाना पड़ा था। ये दोबारा कांग्रेस के साथ क्यों जाएंगे? nitish kumar भी इस बात को जानते हैं, लेकिन वो तो अपने कुर्सी को बचाने के जदोजहद में ये तमाम दौरा केवल दिखावे के लिए कर रहे हैं और tejashwi yadav को बेवकूफ बना रहे हैं। बने रहिए Live Bihar के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।